आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में कुछ खास क्वेश्चन जो वेल्डिंग से संबंधित है। वेल्डिंग करने के बाद जो वेल्डिंग के जो जॉइंट होते हैं उनकी टेस्टिंग की जाती है, तो उस पर आधारित कुछ क्वेश्चन है जो मैंने बनाए हैं। अब मैं आपको इनके शेयर करूंगा। तो इनमें पहला क्वेश्चन है, वेल्डिंग जोड़ों का निरीक्षण इन अवस्थाओं में किया जाता है। तो इनमें से आंसर कौन सा सही होगा, तो ये इसमें देखना है। वेल्डिंग करने से पहले, जैसे ए ऑप्शन हो गया वेल्डिंग करने से पहले, बी वेल्डिंग करते समय, और सी वेल्डिंग करने के बाद, और डी है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी, क्योंकि हम वेल्डिंग करने से पहले भी निरीक्षण करते हैं और वेल्डिंग करते समय भी हमें ध्यान रखना पड़ता है एंगल का, और वेल्डिंग करने के बाद भी हम उसमें देखते हैं कि कोई दोष तो नहीं आया, स्पेटर या फिर अंडरकट, बहुत से जो बाहरी दोष होते हैं हमारी वेल्डिंग में, वो दोष तो नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्ड जोड़ में पेनिट्रेशन का दोष किस कारण आता है। तो दोस्तों पहला जो इसमें आंसर दिया गया है, उच्च current, low current, welding speed कम, शॉर्ट सर्किट। तो इसका सही आंसर इनमें से लो करंट है, क्योंकि लो करंट के कारण मेटल सही से नहीं पिघलता और जो पेनिट्रेशन है वो नहीं आती। उच्च करंट, अगर हम उच्च करंट इसका सही आंसर नहीं होगा, क्योंकि उच्च करंट से ब्लो होल की समस्या आती है और वेल्डिंग की स्पीड कम होना ये भी एक सही कारण नहीं है, शॉर्ट सर्किट भी नहीं है। तो लो करंट ही इसका सही आंसर है, क्योंकि मेटल सही नहीं पिघलता और जो पेनिट्रेशन है जॉब के जो पीछे निकल जाता है ज्वाइंट अच्छी तरह से बनने के बाद, तो वो पेनिट्रेशन इसमें नहीं आती, मेटल नहीं पिघलता लो करंट के कारण। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही आंसर है लो करंट। ये क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में आते हैं, इसलिए इनको ध्यान से पढ़ें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्डिंग से पहले निरीक्षण किया जाता है जॉब के किनारों की तैयारी, धातु का उसकी मोटाई के अनुसार इलेक्ट्रोड का चुनाव, इलेक्ट्रोड का कोण। तो इनमें से किसका हमें वेल्डिंग से पहले निरीक्षण किया जाता है, तो इनमें सही आंसर कौन सा होगा। तो जॉब की तैयारी, तो वेल्डिंग से पहले हम जॉब की तैयारी भी करते हैं, ये भी सही हो सकता है। और धातु उसकी मोटाई के अनुसार इलेक्ट्रोड का चुनाव, इलेक्ट्रोड का कोण, ये सभी सही आंसर है। इनका इनमें से सिर्फ जो गलत है गलत है इलेक्ट्रोड का कोण, क्योंकि इलेक्ट्रोड का कोण हम वेल्डिंग करते समय देखते हैं, वेल्डिंग करने से पहले नहीं। तो इसका जो ए और बी आंसर है वो सही है, ए और बी दोनों सही है। इलेक्ट्रोड का कोण जिसमें सी में लिखा है सिर्फ यही गलत है, क्योंकि ये हम वेल्डिंग करते समय देखते हैं इलेक्ट्रोड का कोण। सबसे पहले हम जॉब के किनारों की तैयारी करते हैं और धातु की मोटाई के अनुसार इलेक्ट्रोड का चुनाव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्डिंग किए जाने के उपरांत कौन से परीक्षण किए जाते हैं। तो दोस्तों वेल्डिंग करने के बाद हम जब जॉब की जांच करते हैं तो उसमें कुछ परीक्षण करते हैं, तो वो कौन-कौन से होते हैं।
वेल्डिंग करने के उपरांत। ए है non destructive test, B semi destructive test, C destructive test, D उपरोक्त सभी। तो इनमें से जो सेमी Destructive है, non Destructive है और Destructive test है, ये तीनों टेस्ट जो है वेल्डिंग करने के बाद ही किए जाते हैं, तो इसलिए इनका आंसर रहेगा उपरोक्त सभी। non Destructive test क्या है, जो बाहरी हम बाहर से आंखों से हम देख लेते हैं कि इसमें कोई दोष नहीं है, जॉब की तोड़फोड़ नहीं करनी होती। और सेमी Destructive में थोड़ा तोड़फोड़ करते हैं और Destructive test में पूरा ही तोड़फोड़ किया जाता है जॉब के साथ, इसलिए इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृष्टि दृष्टि से वेल्ड के कोण से दोष का पता लगता है। मतलब आंखों से हम देखने पर जो वेल्डिंग के दोष हैं उसका पता लगता है, तो वो कौन से दोष का हम आंखों से देखकर वेल्डिंग का पता लगा सकते हैं कि इसमें कौन सा दोष है। तो ए है अंडरकट, ओवरलैप, स्पैटर, उपरोक्त सभी। तो इनमें से कौन सा सही आंसर होगा? तो इनका जो आंसर है बाहर से देखने पर हम अंडरकट का भी पता लग जाता है, ओवरलैप का भी और स्पैटर का भी। तो सही आंसर होगा उपरोक्त सभी, क्योंकि अंडरकट जो है हम बाहर से देख सकते हैं कि वेल्डिंग में तेज करंट के कारण अंडरकट आता है तो वेल्डिंग कट आ रहा है नहीं आ रहा है, वो सब दिखाई दे जाता है। ओवरलैप भी देख सकते हैं हम, ठीक है, और डिस्टोरेशन भी इसका पता लग जाता है। तो ये बाहरी दोष हैं जिनका हम पता लगा सकते हैं आंखों के जरिए ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरे टेस्ट में वेल्ड जोड़ के कोण से दोष का पता लगता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें ये देखना है, चार जो आप आंसर दिए गए हैं, चार ऑप्शन हैं इसके। तो इसमें पहला है अंदरूनी cracks, B slag inclusion, C weld quality और उपरोक्त सभी। तो एक्सरे से हम जॉब के जो अंदर की वेल्डिंग है, जो वेल्डिंग है एक्सरे से हम अंदरूनी दोष का पता लगाते हैं, तो उसमें अंदरूनी क्रैक्स भी हो जाएगा और जो अंदर जॉब के वेल्डिंग में क्रैक्स आ जाता है। तो दूसरा स्लैग इंक्लूजन का भी जो अंदर वाला दोष है इसका भी एक्सरे से पता लगता है। और वेल्ड क्वालिटी, वेल्ड की क्वालिटी, अंदरूनी क्वालिटी क्या है, तो इसलिए इनका आंसर होगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्डिंग दोष के कारण जॉब में आने वाले टेढ़ापन को क्या कहते हैं? तो A spatter, B crater, C distortion, D undercut. तो इसका आंसर स्पैटर भी नहीं है, स्पैटर एक बाहरी दोष है जो धातु के छोटे छींटे होते हैं, वो भी इसका एक ये नहीं है आंसर। बी है क्रेटर, क्रेटर भी वेल्डिंग बीट के बाद में आने वाला एक दोष है, उसमें गोला सा पड़ जाता है, ये भी नहीं है। डिस्टोर्शन इसका सही आंसर है, क्योंकि डिस्टोर्शन क्या है, जब वेल्डिंग करते हैं, वेल्डिंग करने के बाद जब हमारा जॉब ठंडा हो जाता है तो जॉब जो है वो ठंडा होने के बाद सिकुड़ने लगता है और मुड़ जाता है अगर हम सावधानी नहीं रखेंगे तो। और अंडरकट भी एक तेज़ करंट के कारण आने वाला दोष है, ये भी इसका सही आंसर नहीं है। तो इसका सही आंसर है टेढ़ापन, डिस्टोरेशन जिसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेमी Destructive test कौन सा है? सेमी Destructive जिसमें जॉब के साथ तोड़फोड़ तो की जाती है लेकिन कम मात्रा में की जाती है, बहुत ही कम, मतलब आधी ही तोड़फोड़ की जाती है। इसमें एक ऑप्शन है टेस्ट, पहला है ड्रिलिंग टेस्ट, कटिंग टेस्ट और बेंड टेस्ट, ए और बी दोनों। तो सेमी Destructive test कौन सा है ये इसमें पूछा है। तो ड्रिलिंग टेस्ट और कटिंग टेस्ट दोनों सेमी Destructive test में ही आते हैं। बेंड टेस्ट जो है वो सेमी Destructive नहीं है, उसमें पूरा ही तोड़फोड़ किया जाता है। तो ए और बी इसका सही आंसर है। ठीक है दोस्तों, तो इन चीज़ का ध्यान रखें, ये बहुत ही क्वेश्चन बहुत ज़्यादा परीक्षाओं में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल्डिंग से पहले निरीक्षण किया जाता है जॉब के किनारों की तैयारी, धातु का उसकी मोटाई के अनुसार इलेक्ट्रोड का चुनाव, इलेक्ट्रोड का कोण, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसमें से जो पहला क्वेश्चन है आंसर है जॉब के किनारों की तैयारी ये, और दूसरा है धातु की मोटाई के अनुसार इलेक्ट्रोड का चुनाव। तो इसका सही आंसर ए और बी है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें हम वेल्डिंग करते समय देखते हैं। सी इसका सही आंसर नहीं है क्योंकि ये वेल्डिंग करते समय देखते हैं और वो ए और बी वेल्डिंग करने से पहले देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से निरीक्षण टेस्ट में जॉब को तोड़ा फोड़ा नहीं जाता? Destructive test, non destructive test, A और बी, इनमें से कोई नहीं। तो Destructive test में जॉब को तोड़ते हैं, तोड़ने के बाद ही उसका हम अंदर के जो दोष हैं उनका पता लगाते हैं, और Destructive में, non Destructive में जॉब को तोड़ा फोड़ा नहीं जाता। तो इसका सही आंसर है non Destructive. ठीक है, क्योंकि इसमें हम जॉब को तोड़ फोड़ नहीं करते, केवल बाहर से आंखों से देखकर ही पता लगाते हैं कि जॉब में कोई दोष है या नहीं है, या फिर एक्सरे के द्वारा हम इसको देख लेते हैं, इसको हम कटिंग फटिंग नहीं करते हैं। तो उसका सही आंसर है non Destructive test. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं अगले टॉपिक पर, से संबंधित कुछ क्वेश्चन लेके आएंगे और वीडियो देखते रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।